नमस्ते जी, कैसे हैं आप? हम नवरात्र के अंतिम दिन पर पहुंच गए हैं। विश्वास ही नहीं होता कितनी जल्दी ये नवरात्र गुजर गए हैं। नव दुर्गाओं में माँ सिद्धिदात्री अंतिम है। नवरात्र पूजन के नौवें दिन माँ दुर्गा जी की नौवीं शक्ति माँ सिद्धिदात्री का है। माँ सिद्धिदात्री सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली हैं। दोस्तों, देवी भागवत में बताया गया है कि नवरात्रों में माँ दुर्गा धरती पर बालिका के रूप में विचरती हैं और अपने भक्तों को दर्शन भी देती हैं। इंद्रदेव ने जब ब्रह्मदेव से माँ दुर्गा को प्रसन्न करने का सबसे सटीक विधि पूछी तो उन्होंने सर्वोत्तम विधि के रूप में कन्या पूजन की विधि बताया। कन्या पूजन से ही नवदुर्गा का पूजन संपूर्ण होता है। कन्या पूजन में भोजन के साथ ही साथ कन्याओं को उपहार देकर प्रसन्न किया जाता है। अपने शक्ति अनुसार कन्याओं को कुछ ऐसी चीज़ दें जिससे वे खुश हो जाएं, साथ ही उनके काम भी आए। नवरात्रों के पांचवें दिन से माँ सरस्वती की पूजा भी की जाती है, इसलिए कन्याओं को विद्या और शिक्षा से जुड़ी वस्तुओं का दान देना श्रेयस्कर माना जाता है, जैसे कि कथा कहानियों के पुस्तक, रंग पुस्तक, कलम, रंग पेंसिल या स्केच पेन आदि। इस उपहार के साथ ही आप ये छोटी सी चीज़ उनके उपहार में दे दें तो आपके बंद किस्मत का ताला खुल सकता है। यदि लाख कोशिशों के बाद भी आपको अपने मेहनत का फल नहीं मिल रहा है, यदि आपको लग रहा है कि आपकी किस्मत ही आपका साथ नहीं दे रही, तो करें ये बेहद सरल परंतु रामबाण उपाय। दोस्तों, नवमी के दिन हर दिन की तरह ही आप पूजा करें। आज माँ सिद्धिदात्री का दिन है, इसलिए उनकी स्तुति कर पूजा करें। माँ सिद्धिदात्री की स्तुति इस तरह करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस स्तुति का अर्थ यूं है: हे माँ, सर्वत्र विराजमान और माँ सिद्धिदात्री के रूप में प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। माँ, मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूँ। हे माँ, मुझे अपनी कृपा का पात्र बनाएं। माता को लाल या पीले रंग के फूल चढ़ाएं। नैवेद्य में नारियल या खीर अर्पण करें। अब माता के चरणों में एक बंद ताला रख दीजिए। ताला खरीदते समय दुकानदार आपको ताला खोलकर दिखाने की कोशिश करेगा, लेकिन आप मना कर दें। आप ऐसा ताला खरीदें जिसे आपके सामने नहीं खोला गया हो। बस दुकानदार का आश्वासन काफ़ी है कि वह ताला काम करता है। फिर उसे माँ के चरणों में रखें और प्रार्थना करें कि हे माँ, यह ताला स्वीकार करें।
मेरे बंद किस्मत के स्वरूप इस ताले को आप ही खोलें, मेरा भंडार भर दो। कन्या पूजन के बाद जब आप विदाई से पहले कन्याओं को उपहार देंगे तो उस उपहार के साथ ही इस ताले को किसी एक कन्या को दे दें। जब वह कन्या उस ताले को खोलेगी, आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। इससे समझिए कि माँ ने आपकी सुनी, आपकी पूजा को स्वीकार किया है। दोस्तों, यह उपाय कहने सुनने में भले ही सरल लगे, लेकिन जिस किसी ने भी पूरी श्रद्धा से यह उपाय किया है, वो दावे के साथ कहता है कि यह शत प्रतिशत काम करता है। इसलिए आप भी यह उपाय करके देखिए और साथ ही अपने बंधु मित्रों के साथ भी यह उपाय शेयर कीजिए, क्योंकि जितना आप दूसरों का भला करेंगे उतना ही आपका भला होगा। दोस्तों, यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह के और भी वीडियोस लेकर आ रही हूँ। साथ ही नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो हमारे कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस नहीं करेंगे। तो हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में दोस्तों। स्वस्ति।